नमस्ते friends and welcome to another session of quick fix pro. आशा करता हूँ आप सभी लोग अपने घरों पे स्वस्थ होंगे और सुरक्षित होंगे। मेरी वीडियोस को लाइक करने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, तहे दिल से शुक्रिया। आज हम बात करने वाले हैं सर बहुत ही कॉमन इशू और बहुत ही हल्का इशू। हल्का मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि इस चीज़ को देख के हम काफ़ी परेशान हो जाते हैं और हमको ठग लिया जाता है एक किस्म से। आज मैं बात करने वाला हूं कि कभी-कभी आपके स्पार्क प्लग जब आप रिमूव करते हैं या फिर मैकेनिक के पास जाते हैं स्पार्क प्लग चेंज करवाने के लिए, तो वो बोल देता है कि सर ऊपर में आपके स्पार्क प्लग के ऊपर में इंजन ऑयल चिपका पड़ा है, तो ये आपका इंजन डैमेज हो चुका है और पूरा इंजन का काम करना पड़ेगा। हालांकि बहुत छोटा इशू होता है और जहां हमारे को समझ नहीं होती है तो फिर हम एक किस्म से ठगे जाते हैं। तो सबसे पहले तो मैं आपको बता देता हूं कि सिम्टम्स क्या होते हैं। जब भी स्पार्क प्लग पे आपके मान लो ऑयल है वहां पे, तो उससे क्या-क्या सिम्टम हो सकते हैं। तो इनमें से कोई सा भी कारण हो सकता है, मतलब कोई सा भी सिम्टम हो सकता है। हो सकता है आपकी गाड़ी में एक आधा सिम्टम आ रहा हो। तो एक सिम्टम तो जो सीवियर सिम्टम होता है, मतलब बहुत ही खतरनाक होता है, वो होता है ब्लू स्मोक। आपके जो एग्जॉस्ट पाइप है, जो, अ, साइलेंसर है, वहां से अगर नीला धुआं आ रहा है, ब्लू स्मोक आ रहा है, तो वो एक सिम्टम होता है कि आपके स्पार्क प्लग के टिप के ऊपर में ऑयल है। एक तो ये हो गया। दूसरा, आपका इंजन मिसफायर करेगा। आपको ऐसा लगेगा कि मतलब झटके दे रही है गाड़ी या फिर गड़गड़ गड़गड़ की साउंड आ रही है, तो मिसफायरिंग का भी एक कारण जो है वो स्पार्क प्लग के ऊपर में तेल आना होता है। और एक सिम्टम आपकी गाड़ी में ये आएगा कि आपको बहुत ही मतलब, माइलेज ड्रॉप महसूस होगी, आपको ऐसा लगेगा कि माइलेज बहुत कम हो गई है गाड़ी की। तो ये कुछ सिम्टम होते हैं जो कि बताते हैं कि आपके स्पार्क प्लग में ऑयल हो सकता है। तो ये तो हो गए सिम्टम। अब जानते हैं कि कारण क्या-क्या होते हैं स्पार्क प्लग पे ऑयल आने के। तो पहले जो मोटे कारण हैं जो बहुत ही खतरनाक है उनकी बात करूंगा मैं। एक तो कारण आपका ये होता है कि आपकी जो, अ, पिस्टन की रिंग है वो डैमेज हो चुकी है और वहां पे बैक कंप्रेशन की वजह से, या फिर आप बोल लीजिए कि बैकफायर कुछ लोग बोलते हैं। अच्छा, बैकफायर भी एक सिम्टम होता है। मान लो आपकी गाड़ी पटाखे मारती है तब भी ये आप समझ सकते हैं कि आपके स्पार्क प्लग के ऊपर में ऑयल है। तो बैक कंप्रेशन जब आपकी गाड़ी में होता है उस टाइम पे भी आपके स्पार्क प्लग में ऑयल आना लाजमी है, क्योंकि आपके पिस्टन में से एस्केप होके गैसेस के साथ में इंजन ऑयल आपके स्पार्क प्लग के ऊपर में डिपॉजिट हो सकता है। एक तो ये कारण हो गया। दूसरा कारण हो सकता है कि आपका पिस्टन ही डैमेज हो, वहां से एस्केप हो रहा हो इंजन ऑयल। ये बड़े कारण हैं जो कि जनरली नहीं होते हैं। आप ध्यान से सुनिएगा तब आपको सही से समझ में आएगा। उसके बाद में एक कारण ये हो सकता है कि जो आपके वाल्व की सीट है वो कट गई हो और वहां से आपका इंजन ऑयल जो है वो आपके स्पार्क प्लग पे जाके चिपक रहा हो। और एक हो सकता है कि आपकी हेड गास्केट डैमेज हो, वहां से लीक होके इंजन ऑयल जो है आपके स्पार्क प्लग पे चिपक रहा हो। पर ये सारे कारण टोटल जितने भी अभी मैंने कारण बताए सिर्फ 20% केसेस में होते हैं। ओनली 20% केसेस में, जब आपका इंजन बहुत पुराना हो चुका हो, जब गाड़ी आपने टाइम टू टाइम सर्विस नहीं करवाते हैं, इंजन ऑयल चेंज नहीं करते हैं सही तरीके से, मतलब सही टाइम से, तो ये तब आना लाजमी होता है। बट 80% केसेस में स्पार्क प्लग पे जब इंजन ऑयल आता है उसका कारण होता है आपका जो वाल्व कवर होता है, वाल्व कवर की या तो गास्केट या तो आपके स्पार्क प्लग का जो वेल है वहां पे ओरिंग्स लगी रहती हैं, इनका डैमेज होना।
क्योंकि वहाँ पे बहुत हीट प्रोड्यूस होती है और हीट प्रोड्यूस होने के बाद में उन सील्स का कटना या फिर मतलब डैमेज हो जाना बहुत लाजमी है, बहुत ही नॉर्मल चीज़ है। तो उनकी वजह से 80 परसेंट केसेस में 80 परसेंट गाड़ियों में जो स्पार्क प्लग पे तेल आना शुरू हो जाता है और हमें ये लगता है कि अब इंजन का काम होगा और परेशान हो जाते हैं लोग, काफ़ी परेशान हो जाते हैं, उस चक्कर में गाड़ी बेच भी देते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूँ कि सबसे पहला जो आपको चीज़ डायग्नोस करनी है वो यही करनी है कि कहीं आपका जो वाल्व कवर है, जिन लोगों को नहीं पता है उनको बता देता हूँ, वाल्व कवर सबसे टॉप में रहता है इंजन में, बिल्कुल सबसे ऊपर वाली जो जगह रहती है, गैलरी जो रहती है, वो वाल्व कवर होता है आपका, तो सामने में आपको ऊपर में दिखता है। तो वाल्व कवर की या तो सील कट चुकी है या फिर एक और चीज बता दूँ, जो स्पार्क प्लग के वेल होते हैं, जो मतलब कुएँ जो होते हैं, जो उनके बिल्कुल एकदम जो लाइनिंग होती है, वहाँ पे भी वाल्व कवर के अंदर में सील लगी रहती है, ओरिंग लगी रहती है, वो ओरिंग भी डैमेज हो जाती है और वहाँ से एस्केप होके आपका जो वेल है उसमें स्पार्क प्लग में इंजन ऑयल जाता है। तो सबसे पहला काम आपको यही देखना है कि कहीं आपके जो ऊपर में वाल्व कवर है वहाँ पे कोई लीकेज तो नहीं हो रही है, क्योंकि 80% गाड़ियों में, या मतलब मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ, एक्सपीरियंस भी कुछ चीज़ होती है सर, और जनरली हमने देखा है गाड़ियों में कि उसके कारण ही स्पार्क प्लग पे ऑयल आता है और लोग परेशान हो जाते हैं। तो let us suppose अगर आपकी स्पार्क प्लग पे ऑयल आ रहा है तो पहले आपको सिम्टम चेक करने हैं कि क्या क्या सिम्टम है। अगर दो सिम्टम बैकफायर होगा या फिर मतलब बैक कंप्रेशन होगा तो आपको पता लग जाएगा, तब तो इंजन का काम है ही है, तब तो पिस्टन रिंग वगैरह जो डैमेज हुई होंगी उसका भी टेस्ट होता है, वो भी आपको टेस्ट में प्रैक्टिकली करके दिखाऊँगा हंड्रेड परसेंट गाड़ी में कि कैसे चेक किया जाता है कि आपके पिस्टन रिंग खराब है या फिर पिस्टन खराब है या फिर क्रैंकशाफ्ट खराब है या फिर आपके वाल्व खराब है। ये सब चीजें कैसी चेक की जाती हैं कि हेड गास्केट खराब है, ये सारी चीजों का प्रैक्टिकल भी आपको मैं करके दिखाऊँगा। बट 80% केसेस में आपका जो वाल्व कवर है उसके डैमेज होने के कारण ही वहाँ पे इंजन जो स्पार्क प्लग है उसके ऊपर में इंजन ऑयल आता है। तो सबसे पहले आपको वाल्व कवर जो है उसकी अपनी जो गास्केट है वो आपको चेंज करनी है, और साथ ही साथ आपके जो वेल हैं, जो स्पार्क प्लग, स्पार्क प्लग्स के वेल हैं या फिर इग्निशन कॉइल के वेल हैं, उनकी भी अंदर में सील आती है, छोटी छोटी ओरिंग्स आती हैं गोल गोल, तो <clears throat> उनको भी आपको साथ में रिप्लेस करना है। अच्छा, कुछ गाड़ियाँ ऐसी होती हैं जिनमें ये सील्स या फिर गास्केट नहीं आती हैं। जैसे कि मैं आपको बताऊँ, मेरे पास में एक रेनो क्विड है, रेनो क्विड में जो वाल्व कवर है वहाँ पे कोई भी वाल्व कवर की गास्केट नहीं है, और स्पेशली जो आपका जो वेल है, जो मतलब स्पार्क प्लग वाला एरिया है, वहाँ पे भी कोई गास्केट नहीं है, मतलब कोई ओरिंग टाइप की नहीं है। तो उस केस में, इन गाड़ियों के केस में जहाँ पे आपका वाल्व कवर प्लास्टिक का है, बहुत सारी गाड़ियों में है, सिर्फ क्विड में नहीं है, मैं यहाँ पे साफ कर देता हूँ आपको। अभी काफी इंजन ऐसे आ रहे हैं जिनका वाल्व कवर प्लास्टिक का ही आता है, बहुत सारे इंजन ऐसे आ रहे हैं। तो उस केस में आपको ये करना है कि आपको सीलेंट लेना है, Liquid gasket लेनी है। Liquid gasket का आपको मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा। 12-15 नंबर की या 12-17 नंबर की Liquid gasket लेनी है, वो नहीं मिल रही है तो आप एनाबॉन्ड यूज कर सकते हैं, जो ट्रांसल्यूसेंट कलर का आता है, मतलब ग्रेइश टाइप का कलर का आता है, वो आप एनाबॉन्ड भी यूज कर सकते हैं।
पूरा वाल्व कवर निकाल के बढ़िया से वहाँ से पूरा साफ़ सफ़ाई करने के बाद में वहाँ पे सीलेंट लगाना है। सीलेंट लगाने के बाद में आपको वाल्व कवर जो है अपना इंस्टॉल करना है वापस। spark plug तो आपको चेंज करने ही करने हैं, उस एरिया की सफ़ाई करनी है। उसके बाद में आपको कम से कम जो है आधे घंटे तक उसको सूखने देना है। मतलब इंजन ऑयल वहाँ पे डालना नहीं है, गाड़ी स्टार्ट नहीं करनी है। आधे घंटे आप सूखने दीजिए, सूखने के बाद में जब एकदम इंटैक्ट हो जाए, बोल्ट वगैरह टाइट आप ऑलरेडी कर ही चुके हैं। अच्छा, जितने भी प्लास्टिक के वाल्व कवर आते हैं उनकी जो बोल्ट्स होते हैं उनके टाइटनेस की टॉर्क रहती है टेन न्यूटन मीटर। हालाँकि रेनो क्विड का वाल्व कवर जो है वो कैसे चेंज किया जाता है इसके लिए मैं अलग से एक वीडियो बनाऊंगा, हो सकता है एक दो दिन में। पर मैं पर्टिकुलरली यहाँ पे बता दूं कि मैक्सिमम प्लास्टिक के जितने भी कवर वगैरह आते हैं आपकी गाड़ी में, वहां पे न्यूटन मीटर टेन जो है वो टॉर्क लगाई जाती है। उसको आप टाइट कर दीजिए, टाइट करने के बाद में आधा घंटा उसको सूखने दीजिए, सूखने के बाद में आप इंजन ऑयल डालिए, आपका एकदम मामला एकदम फर्स्ट क्लास हो जाएगा, कोई वहां पे दिक्कत नहीं आएगी। spark plug तो आपने चेंज कर ही कर दिए, क्योंकि मैक्सिमम मैकेनिक, बहुत सारे मैकेनिक, मैं सभी की बात नहीं कर रहा हूं, कुछ मैकेनिक अच्छे भी होते हैं, ईमानदार होते हैं, वो आपको सही बता देते हैं कि सर इसकी कुछ नहीं है, वाल्व कवर की गास्केट चेंज होगी या सीलेंट चेंज होगा। पर कुछ मैकेनिक ये बोलते हैं कि पूरा वाल्व कवर ही चेंज कर दिया जाएगा। इस केस में वाल्व कवर चेंज नहीं किया जाता, खाली उसकी गास्केट चेंज की जाती है और सीलेंट चेंज की जाती है। हालांकि शोरूम वाले आपको बोल सकते हैं कि पूरा चेंज कर दो, पर वो करना नहीं है, आपको वाल्व कवर रिप्लेस नहीं करना है, उसकी खाली जो है वो गास्केट चेंज करनी है, आपका मामला एकदम सॉल्व हो जाएगा। तो आशा करता हूँ छोटी सी वीडियो आपको पसंद आई होगी। मेरी वीडियोस को लाइक करने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक अच्छी सी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।